सर्द ऋतु में जो मुर्गी पालन से जुड़े किसान हैं, जो बैकयार्ड पोल्ट्री फ़ार्मिंग करते हैं, उनके लिए भी कुछ ज़रूरी बातें हैं जो उनको मुर्गी पालन में फ़ायदेमंद हो सकती है कि आप मुर्गी पालन कर रहे हैं और घर के आसपास कहीं रख रहे हैं, मुर्गी का बाड़ा बनाए हैं तो निश्चित रूप से आपको उसको सर्द हवा से बचाना चाहिए, उसको एक पर्दा से या किसी भी चीज़ से ढक देना चाहिए। लेकिन इतना भी ना ढकें कि उसमें फ्रेश एयर ना जाए, वो वेंटिलेशन की सुविधा होनी चाहिए। और प्राकृतिक रूप से जो मुर्गी है उसमें पंख है सफिशिएंट। ऐसा नहीं सोचें कि ठंडी में सूरज नहीं निकल रहा है, आपकी मुर्गी को ठंड लगेगी और आप बाहर नहीं निकलने दे रहे हैं, तो ये भी अच्छी बात नहीं है। उसको निकलने दे सकते हैं, लेकिन मुर्गी खुद ही अगर वो ठंडी को बर्दाश्त कर पा रही है तो घूमेगी, और अगर नहीं घूम पा रही है तो आके बैठेगी घर के अंदर। घर के अंदर जो है आप एक उसकी सुविधा के लिए सुविधाजनक रूप से बेडिंग मटेरियल अच्छी बिछाली प्रणाली दें। जो सॉडस्ट है या भूसा आप जो देते हैं, साफ़ सुथरा सूखा हुआ होना चाहिए, वो गीला नहीं होना चाहिए। आप जो उसके लिए घर बनाए हैं उसमें कुछ रोशनी भी आ सके, धूप निकलता है लेकिन आप इतना ढक देते हैं उसका घर की धूप ही नहीं जाता है। धूप एक बहुत अच्छा डिसइंफेक्शन का काम करता है कि अगर किसी तरह का अंदर किसी तरह का बैक्टीरियल ग्रोथ है उसको कंट्रोल करता है। तो हवादार भी हो, रोशनदान भी हो और उसमें किसी तरह का वाइल्ड एनिमल, जंगली चूहा या पक्षी उसके घर में ना घुसे, इतनी आपको सुविधा रखनी चाहिए कि मुर्गी आराम से उसमें रह सके। और एक होता है अलग से रूस्ट, रूस्ट की व्यवस्था, उसको कुछ लकड़ी का 2-3 फीट ऊंचा आप बैठने का जगह बना दें, क्योंकि हो सकता है ज़मीन बहुत गीला हो तो वहाँ बैठेगी तो उसको ठंड लगेगा, तो आप थोड़ा ऊंचा एक मचान टाइप से दे दें घर के अंदर ही, ताकि मुर्गी को सुविधाजनक हो, तो वो ऊपर चढ़ करके आराम से रोस्टिंग कर सके, उस पर बैठ सके। ये, ये ध्यान देने योग्य बातें हैं। और उसको जो आप खाना दे रहे हैं वो खाना में कुछ दानेदार क्रस्ट मेज जो है वो शाम में अधिक मात्रा में दें। शाम में उसके बेडिंग मटेरियल पर भी आप कुछ छिड़क सकते हैं, जहाँ से उसको आधी रात के समय में जो स्लो डाइजेशन हो, जिसका धीरे से पाचन हो, उसको देर रात तक एनर्जी मिलती रहेगी, जो उसे ठंडे के दिनों में बचाएगा। इसके साथ साथ आप जो पानी देंगे वो पानी बिल्कुल नॉर्मल होना चाहिए, साफ़ सुथरा होना चाहिए और टेम्परेचर जो है ठंडा नहीं होना चाहिए। पानी का जो हम पीते हैं 37 डिग्री टेम्परेचर का पानी, वो कुनकुना हो तो वो भी उसके लिए फ़ायदेमंद है। इसके बाद अब बाहर उसे खुला में जाने देते हैं ताकि वो अपना फॉरेजिंग, स्केवेंजिंग कर सके और वो अपना जो न्यूट्रिशन है बाहर से पूरा कर सके। इसके अलावा आप अगर खाना देते हैं, छींटते हैं या कहीं भी, तो वो सूखा जगह में दें, गीला जगह में उसको कभी भी खाना न दें। अगर उसका कुछ बेडिंग मटेरियल गीला हो गया तो उसको तुरंत रिप्लेस कर दें, तुरंत उसको बदल दें।